हेलो फ्रेंड्स, तो लास्ट वीडियो में हमने देखा था कि एक पेज पे हम अगर दो या दो से ज़्यादा पोस्ट शो करना चाहें तो हम वो शो कर सकते हैं, पोस्ट पे लिमिट लगा सकते हैं। और इस वीडियो में हम देखेंगे कि पोस्ट की कैटेगरीज को कैसे शो करते हैं। चलिए देखते हैं। ये हमारी पोस्ट है, पोस्ट पेज है ये हमारा। इस पे यहाँ पे टॉप पे हम कैटेगरी शो करेंगे। जैसे हर पोस्ट की एक कैटेगरी आ रही है, WordPress, WordPress, Bootstrap, React JS, Node JS, तो ये सारी कैटेगरीज हम यहाँ पे शो करेंगे। ठीक है, चलिए उसके लिए हम क्या करेंगे, कस्टम टेम्पलेट में थोड़ा कोड ऐड करेंगे। यहाँ पे ये मैंने थोड़ी सी एचटीएमएल यहाँ पे पहले ही बना ली है, तो हम यहाँ पे अपना कोड ऐड करेंगे। मैं यहाँ पे पीएचपी स्टार्ट करता हूँ और यहाँ पे मैं पीएचपी क्लोज कर देता हूँ। और यहाँ पे सबसे पहले हम कैटेगरी गेट कर लेंगे, सारी कैटेगरी को गेट कर लेंगे। वो कैसे करते हैं, मैं यहाँ पे वेरिएबल ले लेता हूँ एक कैटेगरीज, और इस वेरिएबल में गेट कैटेगरीज फंक्शन है हमारा, उसे कैटेगरी गेट कर लूँगा। ठीक है, अब देखते हैं इस कैटेगरीज वेरिएबल में हमारे पास क्या आया है। तो इसको मैं प्रिंट आर करवा के देख लेता हूँ। प्रिंट आर, ठीक है, इसका मैं फर्स्ट इंडेक्स ही प्रिंट कराऊंगा यहाँ पे। ठीक है, तो हमारे पास ये सारी वैल्यूज़ आ रही हैं वेरिएबल के अंदर। तो हमें इसमें सिर्फ ये दो दो वैल्यू चाहिए होंगी, टर्म आईडी और नेम। ठीक है, टर्म आईडी और नेम। चलिए यहाँ पे मैं इसको कट कर देता हूँ और यहाँ पे मैं फॉर ईच लूप चलाऊँगा। यहाँ पे आगे हमारी सारी कैटेगरी प्रिंट हो जाए। फॉर ईच में मैं क्या करूँगा, ये जो कैटेगरी वेरिएबल लिया है हमने इसको पास करूँगा और यहाँ लिख दूँगा एज कैटेगरी। ठीक है, तो क्या होगा कि हमारा जो हमारी जितना भी जो हमारा लूप चलेगा, जितने भी हमारे पास कैटेगरीज आएंगी वो इस कैटेगरी से वन बाय वन इसमें जाती जाएंगी। ठीक है, ओके, तो ये जो एल आई यहाँ पे पेस्ट है इसको मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। यहाँ पे मैं इसको इको करवा लूँगा। इको के अंदर मैं इसको पेस्ट कर देता हूँ यहाँ पे। ठीक है, तो चलिए देखते हैं एक बार आउटपुट में हमारे पास क्या आ रहा है।
ठीक है, तो देखिए हमारे पास सिक्स कैटेगरी हैं, सॉरी फाइव कैटेगरी है हमारे पास। तो यहाँ पे फाइव टाइम हमारा लूप चल गया है। अब हमने इसके अंदर वैल्यूज़ डालनी है, कैटेगरी का नाम प्रिंट कराना है। तो यहाँ पे मैं इसको कॉपी कर लूँगा और यहाँ पे मैं कंकैटिनेट कर दूँगा, यहाँ पे कंकैटिनेट कर देता हूँ यहाँ पे, ठीक है। चलिए देखते हैं रिफ्रेश करके पेज को। एरर आ गया हमारे पास, ये एरर आया है कैटेगरी, सॉरी यहाँ पे आएगा नेम, ठीक है, कैटेगरी का नेम यहाँ प्रिंट कराना चाहते हैं हम। तो ये देखिए कैटेगरी का नेम प्रिंट हो गया है, यहाँ पे सारे सारी कैटेगरीज प्रिंट हो गई हैं। अब हमने क्या करना है, जो इसके हम मैं चाहता हूँ कि इसके जब भी हम क्लिक करें तो ये कैटेगरी पेज पे चला जाए। तो अभी इस पे हैश हमने सेट किया हुआ है, तो हैश की जगह हम हमें क्या चाहिए, यहाँ पे यहाँ पे भी मुझे कंकैटिनेट करना पड़ेगा यहाँ पे। तो मैं यहाँ पे गेट कर लूँगा, गेट कैटेगरी लिंक, ठीक है, और यहाँ पे मैं पास कर दूँगा कैटेगरी टर्म आईडी, ठीक है। तो जब हमने एरे प्रिंट किया था, एरे प्रिंट किया था वहाँ पे हमें मैंने बोला था कि टर्म आईडी चाहिए होगी हमें और एक नेम चाहिए होगा, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे टर्म आईडी टाइप कर दिए। तो ये देखते हैं अब क्या हुआ। तो हाँ अब ठीक है। तो आप यहाँ बिल्कुल बॉटम पे देखोगे यहाँ पे, तो आप देख सकते हो कि हमारे जो लिंक हैं वो भी प्रिंट हो गए हैं, है ना, ठीक है। अब मान मान लीजिए कि मैं रेक्ट जेस पे क्लिक करता हूँ तो वो कैटेगरी वाले पेज पे चला जाएगा, ठीक है। और नीचे वो जितनी भी रिएक्ट जेएस की जितनी भी पोस्ट होंगी वो उसको यहाँ पे शो कर देगा, ठीक है। लाइक जैसे मैं WordPress पे जाता हूँ, अभी यहाँ पे WordPress पे क्लिक करूँगा तो WordPress की हमारे पास दो पोस्ट हैं, तो वो यहाँ पे दो पोस्ट दिखाएगा, एक ये पोस्ट है और एक ये पोस्ट है, ठीक है। तो दोस्तों ऐसे हम कैटेगरीज की लिस्ट को भी शो कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा, और अगर पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, all the best.